Rahul Gandhi देश के एक ऐसे नेता हैं जो अपने अधिक बड़बोलेपन और व्याकुलता के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं। Rahul को Congress पार्टी में लगभग 40 बार लॉन्च करने की कोशिश की जा चुकी है, लेकिन Rahul एक ऐसा रॉकेट हो चुके हैं जो आग लगने के बाद Congress के राजनीतिक अस्तबल में ही आग लगा देता है। Congress Rahul के बयानों से इतना ज़्यादा जल चुकी है कि Congress के रसातल में जाने के कई कारणों में से एक कारण खुद Rahul Gandhi भी हैं। लेकिन क्या करें, कांग्रेसी स्वामी भक्ति के आगे ऐसे मजबूर हैं कि बेचारे कुछ बोल भी नहीं सकते। Congress के नेताओं की विवशता का आलम यह है कि वो इस कद्र मजबूर हैं कि होते हुए भी राजनीतिक नुकसान के बाद भी Rahul Gandhi की खिलाफत नहीं कर सकते। लेकिन Rahul की इस सेल्फ गोल करने की आदत का फायदा बीजेपी बखूबी उठाती है और एक बार फिर Rahul Gandhi ने ऐसी गलती कर दी कि PM Modi ने Rahul की क्लास लगा कर रख दी। क्या है खबर बताते हैं आपको। बिहार में जाति जनगणना के आंकड़े पेश होने के बाद विपक्ष अब देश भर में इस पर आगे बढ़ने की तैयारी में है। विपक्ष को लगता है कि जातिवाद जनगणना में ओबीसी का आंकड़ा उसके लिए उम्मीद की किरण हो सकता है। बिहार में पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग को मिलाकर ओबीसी की कुल आबादी तिरसठ फीसदी पाई गई है। इस तरह यूपी में भी पचपन फीसदी, मध्य प्रदेश में पैंतालीस परसेंट और कर्नाटक, महाराष्ट्र जैसे कई राज्यों में ओबीसी की आबादी साठ फीसदी के करीब है। ऐसे में विपक्ष को लगता है कि जातिवाद जनगणना के जरिए वो साठ फीसदी एकमुश्त आबादी को अपने पक्ष में गोलबंद कर सकेगा। विपक्ष की इस रणनीति की अपनी वजह और उम्मीदें हैं, लेकिन भाजपा भी चुपचाप इसकी काट में लगी है। ये काट है पीएम Narendra Modi की ओर से 17 सितंबर को ही लॉन्च की गई विश्वकर्मा योजना। इस स्कीम के तहत केंद्र सरकार 18 पेशेवर कामों में जुटे लोगों को टारगेट कर रही है, जिसके तहत वो कामकाजी जातियां आती हैं जो किसी एक पेशे में परंपरागत रूप से जुड़ी हुई हैं। इसमें लोहार, बढ़ई, सुनार, कहार, नाई, नाविक, मल्लाह, माली, धोबी, दर्जी जैसे जातियां शामिल हैं। बिहार की जनगणना के आंकड़ों को भी देखा जाए तो इन जातियों को अत्यंत पिछड़ा वर्ग में डाला गया है। PM Modi ने बैतूल में एक जनसभा को संबोधित करते हुए Congress पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने बिना नाम लिए Rahul Gandhi पर भी तंज कसे। प्रधानमंत्री ने Rahul के मेड इन चाइना फोन वाले बयान पर कहा कि कल Congress के एक महाज्ञानी कह रहे थे कि भारत में सब लोगों के पास मेड इन चाइना मोबाइल होता है। अरे मूर्खों के सरदार, किस दुनिया में रहते हो? Congress के नेताओं को अपने देश की उपलब्धियां न देखने की मानसिक बीमारी हो चुकी है, जबकि सच्चाई यह है कि आज भारत दुनिया में मोबाइल फोन का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता है। Rahul के इसी अधीर रवैये और अज्ञानता के कारण लोग उन्हें गंभीर राजनेता के तौर पर नहीं लेते और तभी वो देश की राजनीति में Congress की तमाम कोशिशों के बाद भी लॉन्च नहीं हो पा रहे। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।